हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए मैंने झींगे का सालन बनाया है। तो इसे मैंने कैसे बनाया तो मेरी रेसिपी एंड तक ज़रूर देखना। तो यहाँ पर देखिए मैंने गैस पर कढ़ाई रख दी है, इसमें डाल देंगे ऑयल। ऑयल गर्म होने के बाद में अब इसमें डाल देंगे प्याज डाल देंगे। एक प्याज मैंने रफली चॉप किया था वो डाल देंगे। प्याज को अच्छी तरह से भून लेंगे, एकदम गोल्डन हो जाना चाहिए। अब प्याज भुनने के बाद में इसमें डाल देंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। पेस्ट को अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पर देखिए दोस्तों सभी मसाले बहुत ही अच्छी तरह से भून चुके हैं। तो अब इसमें डाल देंगे दो बैगन पतले लेयर्स में कट किए हुए। यहाँ पर मैंने दो बैगन लिए हैं, उसे पतले लेयर्स में कट कर दिया है। बैगन जल्दी से पकना चाहिए, इसलिए मैंने प्याज में ही डाला है बैगन। बैगन को अच्छे से मिला लेंगे, अच्छे से भून लेंगे। एकदम मैश होना चाहिए बैगन। यहाँ पर बैगन भुनने के बाद में अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच धनिया पाउडर। धनिया पाउडर डालने के बाद में इसे बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। यहाँ पर देखिए सभी मसाले बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं। अब इसमें डाल देंगे मिर्ची पाउडर डेढ़ चम्मच। तीखा लाल लिया है, इसका कलर और जो टेस्ट बहुत ही बढ़िया है तीखा लाल का, तो मैंने डेढ़ चम्मच लिया, अपने हिसाब से ले सकते हैं। इसमें डाल देंगे नमक, हल्दी और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और यहाँ पर मैंने एक टमाटर डाला है, इसे भी मिक्स कर देंगे। आप एक टमाटर के अलावा दो भी टमाटर डाल सकते हैं। यहाँ पर सभी मसाले मैंने डाल दिए हैं। अब इसे कर देंगे बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स। यहाँ पर इसकी चटनी बन जाना चाहिए, एकदम मैश होना चाहिए टमाटर और बैगन। तो मैंने दो टेबलस्पून पानी डाल दिया है, इसे चम्मच से मैश कर देंगे। यहाँ पर देखिए सभी चीज़ें बहुत ही अच्छी तरह से मैश हो चुकी हैं। टमाटर और बैगन अच्छे से मैश होने के बाद में अब इसमें डाल देंगे झींगे। इसका वीडियो है मेरे चैनल पर, तो इसे साफ़ करना और भुनना, फ्राई करना मैंने बताया है, तो वहाँ जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे मैश कर दिया है और इसे यहाँ पर झींगे डालकर इसे बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। यहाँ पर झींगे और मसाले को बहुत ही अच्छी तरह से भून लेना है एक सेकंड के लिए। अब इसमें डाल देंगे पानी। अगर आपको ज़्यादा सालन चाहिए, ज़्यादा ग्रेवी चाहिए तो आप ज़्यादा पानी डाल सकते हैं। बाउल को धो के पानी डाल देंगे। मैं ज़्यादा सालन नहीं बना रही हूँ, मैं सूखी सब्ज़ी बनाऊँगी तो मैं ज़्यादा पानी नहीं डालूँगी।
तो यहाँ पर इसे मिला लेंगे और दो से तीन मिनट तक अच्छे से उबाल आने देंगे। इसका दो तीन उबाल आने देंगे, जैसे झींगे का अर्क जो सालन में आ जाना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए दो से तीन मिनट तक मैंने इसे पकाया है। इसका सालन एकदम गाढ़ा हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच गरम मसाला, धनिया पाउडर। इसे मिक्स कर देंगे बहुत ही अच्छी तरह से। यहाँ पर देखिए कलर कितना अच्छा आया है, दिखने में तो बढ़िया है, खाने में भी टेस्टी है। इसे आप रोटी के साथ में, चावल के साथ में खा सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे कसूरी मेथी। अगर आपने कसूरी मेथी नहीं डाली तो डालकर देखिए, बहुत ही बढ़िया सालन बनता है, बहुत ही सब्जी टेस्टी बनती है। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो यहाँ पर मेरा सालन, झींगे का सालन रेडी हो चुका है। तो यहाँ पर ये मेरी रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।